Hello everyone, welcome to MBBS Diseases_com. तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे osteochondroma की। तो पिछली दो बेनाइन ट्यूमर्स के बारे में हम बात कर चुके हैं पिछली दो वीडियोस में, एक एन्यूरिज्मल बोन सिस्ट और एक यूनिकैमरल बोन सिस्ट। तो वाली वीडियो भी जाके देखिएगा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको। ठीक, अब osteochondroma का एक और नाम होता है जिसे बोलते हैं हम exostosis. ये हमें याद रखने की इसलिए ज़रूरत है इस वाले ट्यूमर को क्योंकि this is the most common benign tumor. Okay, this is the most common benign tumor. अब ये होता कैसे है? ये किसी डेवलपमेंटल मेलफॉर्मेशन की वजह से हो सकता है। ओके, अब इसमें क्या होता है कि एक डायफिसिस जो होती है, डायफाइजियल एरिया में होता है, जो डायफिसिस होती है उसकी बोन जो होती है वो ग्रो करती है, डायफिसिस ग्रोज। इसको क्या बोलेंगे फिर? डायाफाइजियल एक्लेसिया। ठीक, डायाफिसिस ग्रो करती है, उसको बोलते हैं डायाफिसिस एक्लेसिया। ठीक है, ये ग्रोथ जो होती है वो हमारी कवर होती है विद अ कार्टिलेज। जैसे ये हमारी बोन है, ये कोई बोन है, मान लो ये कोई बोन है, ठीक, ये हमारा एपिफाइसिस होगा, मेटाफाइसिस होगा, ऊपर डायाफाइसिस होगा। ठीक, अभी डायाफाइसिस से क्या हुआ, कोई बोन जो होगी वो ग्रो करनी शुरू हो गई। ठीक है, अब इसके ऊपर एक कार्टिलेजिनस कैप लगी होगी जिसको कवर कर रही होगी, तो इसको बोलते हैं हम exostosis. ठीक, अब जैसे कि हमें पता है कि एक्सरे पे हमें बोन तो दिख जाएगी लेकिन कार्टिलेज नहीं दिखेगा, तो जितनी बड़ी ये होती है एक्सरे पे छोटी दिखती है। ठीक है, तो large to feel and small on x-ray, हम छुएंगे तो बड़ी दिखेगी और जब हम एक्सरे पे देखेंगे तो छोटी दिखेगी। ठीक है, अब इसका सिम्टम क्या होता है? इसमें पेशेंट को पेन होगा। अब पेन क्यों होता है, इसके कुछ कॉजेज़ होते हैं। एक कॉज होता है बर्साइटिस। ठीक है, ये most common cause of pain होता है बर्साइटिस। दूसरा कॉज क्या होता है? दूसरा कॉज होता है इसमें न्यूरोवैस्कुलर इन्वॉल्वमेंट हो जाए। ठीक, तीसरा कॉज क्या होता है? कोई पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर हो जाए। चौथा कॉज क्या होता है? मैलिग्नेंट ट्रांसफॉर्मेशन हो जाए। ठीक, अभी जो मैलिग्नेंट ट्रांसफॉर्मेशन होता है इसके भी चांसेस होते हैं हमारे। अगर एक ट्यूमर है हमारे पास सिर्फ, ठीक है, सॉलिटरी ट्यूमर है, तो लेस देन वन परसेंट चांस होते हैं। अगर सॉलिटरी है तो less than one percent chances होते हैं, ठीक। लेकिन अगर मल्टीपल exostosis है तो हमारे अप्रॉक्सीमेटली सिक्स परसेंट चांसेस रहते हैं, ठीक। अब एक और चीज़, हमारे जब मैलिग्नेंट ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है तो इसको क्या बोलते हैं, जैसे ये osteochondroma होता है उसे कॉन्ड्रोसार्कोमा बोलते हैं, ठीक। अब हम बात करते हैं इन्वेस्टिगेशंस की, ठीक है। इन्वेस्टिगेशंस में क्या है, एक्सरेज। सबसे पहला इन्वेस्टिगेशन एक्सरे, जिसमें हमें मिलेगा कॉलीफ्लावर ग्रोथ, ओके। इसके बाद हम क्या कराएंगे, एमआरआई। एमआरआई हम क्यों कराते हैं, क्योंकि कार्टिलेज हमें एमआरआई पे दिखेगी, तो हमें एमआरआई करा के देखना होगा, तो जिससे हम कार्टिलेज देख पाएंगे इसमें कि कितना बड़ा ये ट्यूमर है, ठीक। अब ट्रीटमेंट क्या करना है, treatment is the important part here. Treatment क्या करना है, एक्सरे में वैसे आपको अभी दिखा दूंगा एंड में, तो प्लीज़ अभी एंड तक देखिएगा वीडियो। तो सबसे पहले क्या करना है, रिमूव अलॉन्ग विद पेरियोस्टियम, जो भी पेरियोस्टियम है उसके साथ साथ हमें रिमूव करता जाना है इसे, ठीक। इंडिकेशन क्या है, वैसे तो बस इसमें पेन हो रहा है, ठीक। इंडिकेशन क्या है, अगर ये पेनलेस है तो नहीं करेंगे, और कुछ और दिक्कत है तो, तो हम करेंगे। उसमें क्या क्या आ सकता है, सबसे पहले कॉस्मेटिक, पेशेंट चाह रहा है कि मेरे को अच्छा नहीं लग रहा निकाल दो। दूसरा पेन, तीसरा मैलिग्नेंट ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, चौथा अगर ये कोई जो जॉइंट है उसे इन्वॉल्व कर रहा है, ऑब्स्ट्रक्शन कर रहा है उसका, तब कर देंगे। पांचवा न्यूरोवैस्कुलर कॉम्प्रोमाइज़ है, ठीक। इनमें हमें सर्जरी करनी होगी, ठीक है। इसके बाद जो थिकनेस होती है जो कार्टिलेज कैप्सूल की, वो मोर देन अगर टू सेंटीमीटर है तब हम बोलेंगे कि मैलिग्नेंट डीजनरेशन उसमें हो सकता है, मोर देन अगर टू सेंटीमीटर है तब, ठीक है, मोर देन टू सेंटीमीटर है तब। तो अभी आप एक्सरे देखिए, एक्सरे दिखाता हूँ मैं।
तो ये है आपका एक्सरे ऑफ नी एंड आप देख सकते हैं फीमर पे एक ग्रोथ है जो कि प्रेजेंट है और 4.14 सेंटीमीटर की है, ठीक है। ये बहुत छोटी लग रही है इस पर देखने में। अब हम एमआरआई पे देखते हैं कि कैसी ग्रोथ दिखेगी। देखिए ये बहुत बड़ी ग्रोथ हो गई है अब एमआरआई पे। क्यों हो गई? क्योंकि ये कार्टिलेज से कवर्ड थी, कार्टिलेजिनस कैप प्रेजेंट थी इसके ऊपर, ठीक है। तो ये था हमारा इसके बारे में, exostosis के बारे में। तो अगली वीडियो में हम बात करेंगे किसी और ट्यूमर के बारे में। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल और लाइक करिए इस वीडियो को। Thank you for watching and please subscribe our channel. Thank you.